किसी के मृत्यु के बाद ब्रह्मभोज के नाम पर पैसे खर्च करना यह आर्थिक शोषण के अलावा कुछ नहीं है। नमस्कार, The Bitian से मैं रंजन कुमार। बड़कागांव की खबर बता रहा हूं आपको, जिसमें तुरी समाज ने सामूहिक ब्रह्मभोज का बहिष्कार किया है। जी हां, तुरी समाज ने सामूहिक ब्रह्मभोज नहीं करने का निर्णय लिया है और भोज में खर्च होने वाली राशि को शिक्षा पर खर्च करने पर सहमति बनी है। जी हां, ये ऐतिहासिक फैसला तुरी समाज बड़कागांव के द्वारा लिया गया है। आपको बता दें कि बड़कागांव तुरी समाज की बैठक बड़कागांव के दो मोहना नदी घाट पर बरजू तुरी के निधन होने के बाद दसकर्मा के मौके पर किया गया था। बैठक की अध्यक्षता सुरेंद्र तुरी और संचालन नागेश्वर तुरी ने किया। बैठक में मुख्य रूप से निर्णय लिया गया कि आज से तुरी समाज सामूहिक रूप से ब्रह्मभोज यानी मृत्यु भोज नहीं करेगा। तुरी समाज में आज से सामूहिक मृत्यु भोज पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है। वहीं प्रदेश अध्यक्ष नागेश्वर तुरी ने कहा कि सामूहिक भोज में काफी खर्च हो जाता है और गरीब तबके के लोगों को ज्यादा तकलीफ होती है, इसलिए मृत्यु भोज पर खर्च होने वाली राशि को हम अब शिक्षा पर खर्च करेंगे और अपने समाज का विकास करेंगे, क्योंकि जब लोग पढ़ेंगे लिखेंगे शिक्षित होंगे तो सही गलत का फैसला कर सकेंगे और अपने परिवार को अपने बुद्धि से आगे बढ़ा सकेंगे। इसीलिए मृत्यु भोज के अलावा तुरी समाज ने शराब पर भी प्रतिबंध लगा दिया है। तुरी समाज के जिला युवा अध्यक्ष लखन कुमार तुरी ने कहा है कि हमारा समाज धीरे धीरे जागरूक हो रहा है और रहन सहन में भी बदलाव हो रहा है, इसलिए अब हम लोगों को पुराने सोच की पुराने सोच को बदलना होगा, तभी आगे बढ़ पाएंगे। आपको बता दें कि जिस तरह से तुरी समाज ने सदियों से चली आ रही जिस रूढ़िवादी परंपरा और सोच से ऊपर उठकर यह फैसला लिया है, यह काबिले तारीफ है। हम लोगों को बड़कागांव के तुरी समाज के इस निर्णय का सम्मान करना चाहिए और मुझे लगता है इस निर्णय से और भी समाज के लोगों को सीख मिलेगी, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि किसी के मृत्यु हो जाने के बाद खुशी नहीं होती बल्कि शोक ही होता है। और एक परिवार जो शोक में डूबा हुआ हो और उसे मृत्यु भोज ब्रह्म भोज के नाम पर हजारों लाखों का खर्च करना पड़े, यह उस शोकाकुल परिवार के ऊपर एक दोहरी मार है, क्योंकि एक तो परिवार का सदस्य मर गया है, दूसरी ओर ब्रह्मभोज के नाम पर पैसे खर्च हो रहे हैं। मुझे लगता है कि लोग जन्मोत्सव, शादी ब्याह इत्यादि जैसे मौक़ों पर खुशी जाहिर करें, पार्टी दें और खिलाएं पिलाएं तो यह शोभा देता है, परंतु किसी के मृत्यु के बाद ब्रह्मभोज के नाम पर पैसे खर्च करना यह आर्थिक शोषण के अलावा कुछ नहीं है। तुरी समाज के इस बैठक और ऐतिहासिक निर्णय में जो लोग उपस्थित थे उनमें से जिला सचिव अशोक तुरी, जिला प्रवक्ता संजय तुरी, स्वास्थ्य प्रभारी उपेंद्र तुरी, जिला संगठन मंत्री कमल तुरी, जितेंद्र तुरी, चाक से लखन तुरी, बल्लू तुरी, विक्की तुरी और बड़कागांव तुरी समाज से सैकड़ों लोग इस यादगार फैसले का गवाह बने।